निदीश यते जस्वी होंगे डिप्टी सीयमर फिर से चाचा भतीजे की सरकाव सुप्रीम कोट में सुन्वाई याद जमियत उलेमाय हिंदग ने एक्शन पर उठाया सवार जम्मु कश्मीर के बढ़गाव में सुरक्षा बलो की बड़ी कारवाई खुंखार आतंकी लतीर राथर को चोड़ोर से घेरा सस्ता हो सकता है पेट्रोल डीजल अंतरास्ट्री बजार में कच्छ तेल के भाव में घिरावट आने की सम्हाव लगा कॉंक्रस नेता है एक बार फिर प्रियांका गांधी कोरोना पॉल सुटेवर खुद ट्वीट कर दी जानकारी आज यूपी के मुख्य मंतरी सीम योग्याद तिनाथ दिल्ली दोरे पर जाएंगे के इसी कड़ी में करीब तीन बजे सीम दिल्ली पहुचेंगे जहां वह उप्राष्टुपती वेंग गया नाई जून के विदाए समाहरों में शामिल होंगे जिसके बाद 11 अगस्त को सीम ने उप्राष्टुपती जगदीब धन करके शपतगरण शमारों में भी शामिल हो करेंगे अधितिनाथ दिल्ली जाएंगे अंतिम विदाई देने के लिए वंकया नाई जू को वो दिल्ली जाएंगे और विदाए समाहरों में शामिल होंगे वही जिसके बाद 11 अगस्त को जो ने उप्राष्टुपती के रूप पे शपत लेंगे जो अगदीब धनकर उनके शपत अधिति ग्रहड समाहरों में भी मुख्यमंत्री योगी आदितिनाथ दिल्ली जाएंगे समवडाता सुशान नाकपाल इसकवर प्रधिक जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ जो के शुशानत है आज जो उप्राष्टुपती है वेंकया नाई जू उनका विदाई समाहर है जिसके लिए तमाम जो मुख्यमंत्री और बड़े बड़े नेता है चाहे वो पक्ष के हो या वो पक्ष के हो सब दिल्ली पहुंच रहे हैं क्या कुछ अपडेट है इसको लेकर जी विल्कुल मुख्यमंत्री योगी आज दिल्ली दोरे पे हैं और आज लगबग तीन बजे करीब मुख्यमंत्री योगी एतनाथ लगनाव से दिल्ली तीन मजे अपने जगे पे आ जाएंगे इस्थान पे जहां पर उक राश्ट्रपती बेंके नाइडू के विदाई सम समारो रखा गया है और जहां तक की जानकारी मिल पाई है गौतंब नार की सीमाओं पे भी सेक्योर्टी अलर्ट कर दी गया है और भारी मातरा में पुलिस बंड भी सीम की से लिकुर्टी के लिए तैनाथ कर दिया गया है लगबग तीन बजे करीब सीम योगी पहुच समारो है उसको भी लेकर क्या कुछ तैयारिया चल रहेंगे जी बिल्कुल 11 अगस्त को बचाया दाएजरा है कि जब जगदी धंकर जी पत देंगे उपर रश्ट पतिगा उस दौरानी अब संभावना है कि सीम योगी आ इतनाथ 11 अगस्त को भी उनके शपत ग्रेंड समारो में महां पे उपस्तित रहेंगे और 11 अगस्त को भी पूरे चांस है कि सीम महां पे मौजूद रहेंगे जी तमाम जवनकारी के लिए आपका शुक्रिया सुशान अगरा कैंट स्टेशन पर आर पिएफ के जवानों की तिरंगा यात्रा का स्वागत किया गया आर पिएफ के जवानों को फूल माला पहना कर स्वागत की तिरंगा यात्रा दल में गुजरात महराश्टों मध्यप्रदेश जोन के आर पिएफ के जवान शामिल थे I'm David from New Zealand, visiting here on holiday, we've had a fantastic two days in Agra, we've come like every tourist to see the main features of Agra and had a lovely time, two days is not enough in Agra, I assure you, and we are now heading back to Delhi and then we go back home, we've had a lovely time and privileged so much to be part of the group here and invited to the photograph. Thank you for your hospitality. और कल सुबए यहां से रवाना होगे, आज ये रात्री में यहीं मिश्राम करेंगे. आज़ापूर में यूपी कॉपरेटिव फेडरेशन लिमिटेड पी-सी-एफ के चेर्मेन बाल्मी की दोरे पर रहें, इस दोरान उनका पीज़ाबलू डी गेस्ट हाउस मिजला सहकारी बांक के चेर्मेन बुके देकर स्वागत सम्मान किया. पी-सी-एफ के चेर्मेन ने धान खरीद और किसानों की आयद उगनी को लेकर जिम्मदारों के साथ एक बैठक कर धान के सेंटरों खरीद को लेकर आवशक दिशान इर्देश दिये. पालमी की तरपाधी जी और हमारे लखनो मंदल के डारेक्टर मानी राम बादूर सिंग्जी आशाजा पुराय है. उन्होंने विवागी अच्काजियों के साथ बैठक बाता करने के बाद अब धान क्रेनीत आ गई है. उसकी बारे में आवशक दिशा निर्देश दिये हैं और मानी मोदी जी का जो मंत्र है किसानों के आज दोगनी करने के लिए जो भी करना पड़ेगा वो करेंगे. वाजपा के सरकार जहां भी हैं और जिसी प्रदेश में हैं और उतर प्रदेश में पिछली योगी जी की सरकार और योगी टूप की सरकार में भी किसानों का पूरा गेहू तौला गया और इसी तरीके से धान का भी पूरा का पूरा मुल देने की विवस्ता हम लोग कि अपना हार मानता हूं ऑपने घर आया हूं आपने भाई बांधों से मिल करके। ऐसके परिवार में जो प्रसनता होती है वही प्रसनता का अनौ पर मिल कररके, और परिवार के बारे में जानकारी करें प्रदान बंतरी जी ने आवाहन किया है कि हर घर पर तिरंगा लगे उसी के लिए जागरती समाज में हो और नई पीड़ी को ये पता चले कि कितनी कुर्बानियों और बलिदानियों के बाद ये आजादी मिली थी इसी उतेश के साथ भारतिय जंता पार्टी चौक मंडल यु काजिपर समाजवादी पार्टी की तरफ सी तरंगा यात्रा की शुरुआत की गए जिसको पूर नेता प्रतिपाक्षराम गोविन चौधरी ने यात्रा का रवाना किया तरंगा यात्रा आज से शुरू होकर कई जनपतों से होती वी 27 ओक्टूबर को वराडसी पहुचेग के मताबिक समझवादी युवा नेताभी शेक यादव की अगवाई में यात्रा शुरू की गई है इसका हुझेश यह है कि आथ अगस्त को गाभी के मैदार में गाभी जी ने यह भूसरा कि अब हमको आजादी से कम कुछ नहीं चाहिए इसलिए उन्हों करो अमरो का अंधोलन दिया कि जब तक देशाद नहीं हुआ हम हटाने के लिए सरकार को अंधोलन करेंगे आप हमाया ज्याम आभी चाहिए के बंद कर लिया है इसमें क्रांटी हो गई कई जवा लुक सहीद हुए ठाने पर कलतर के आफिस पर घार सुनभदर में आजवादी की 75 वी वर्सगाड के उपलक्ष में अमरेत महोत्सो कारिकरम के तहट हर घर तिरंगा अभियान चला है जवानकारी के मताबिक ठाना शक्तिनगर और चौकी डाला में पलिस ने आम लोगों को राज़द्वज वित्रड कर तिरंगा रैली निकालिस दोरान ठाना ध्यक्ष और सभी पलिस कर्मचारी मौजूद रहे काजपुर के महमदाबाद छेतर के उतराओ गाओं में बड़ी अकीदत के साथ महरम का तेवहर मनाये गया सुरान दसवी महरम में 60 फिट उचा ताजिया का जुलूस निकाला गया जुहनकारी के मुताबिक 60 फिट उचा ताजिया असपास के जिलों में खाश आकरशड का केंद्र बना हुआ था इस ताजिया को बनाने में कितना समय लगता है आप लोग को कि प्रूट आसरी कारिगर मंगाते हैं या कुद काम करते हैं है कि इतनी थूचाही की ताजिया होगी क्योंकि पूरी जनपत में फ्ह опыт हैं यह यह तॉच्पा कि इतना वाजन हो सकता है कि नुदिया का तो चाहई होगी और वजन कितना होगा वजन पूरी जनपत में फेहाईएस ग्राम सबयति ताजिया नमसं जो है 55 साट्वी की ताजिया है और वजन कितना होगा वजन तो आन्दाजा नहीं कर पाएंगे कि वज़न कितना हुए लमसम जो है देर सो दोर सो लोग लगते हैं दोलेंगे अ ज़ाम इसकान त्याकी काई कई वीडियो वारल हो रहा है जिसमें वो एक महिला से माफी मांगते हुए नजर आ रहे हैं माफी मांगते हैं महिला से उन्होंने कहा कि आवेश में आकर मैंने अभधर भाशा का प्रियोग किया खबर सुन भदर से हैं जहाँ पर पुलिस अधिक्षक की निरदेशन में मादक पदार्थों के खिलाफ अभियान चलाया गया जिसके तहत क्राइम ब्रांच और पुलिस की सयुक टीम ने मोटर साइकल सवार को गिरफतार कर लिया तसकर के कबचे से करीब 110 ग्राम हिरोईन बरामत किया गया है गिरफतारी के सम्मन्द में थाना रॉबर्ट्स गंज पर एंडी पीएस एक्ट का अभियोग पंजगरित किया गया है हमारे स्वाट और सर्विलान समधारी और खाना रावर्ट्स गंज की पुलिस ने में पर एक बहुत अच्छे तो फिरोईन प्रसकरों को गिलमताती है इसके एक है अब्दुलमजीद उर्फ बच्छा और तुसरा है मत्याद इंसारी ये तोनों रावर्ट्स गंज कस्वे के देने वाले हैं इनका दोनों का पूर में भी अपरादी के दिखास है और इनके कपजे से तेर सो ग्राम गिवन परामत भी है बल्या के जिला अस्पिताल में देर रात दो पक्षों में हिंसक जड़ाप हो गए चानकारी के मताबिक गोपाल लगर गाओं में दो पक्षों में जम कर विवाद हुआ था जिसमें कई लोग घायल हो गये थे पुलिस घायलों को लेकर अस्पिताल पहुची थी वहें पर एक पक्ष ने दूसरे पक्ष पर हमला कर दिया घटा के बाद पुलिस मेहकमे के आलाधिकारी ने मौके पहुच कर मामले को समाल लिया परेली के ज्यत नगर थाना चेतर में नगर डिंगम की टंकी का लिंटर डाला जा रहा था दौरान पूरा लिंटर नीचे गिर गया हादसे में कई मजदूर घायल हो गये जिनको ग्रामीर की मदद से बाहर निकाला गया और अस्पिताल में भर्टी कराया गया सुचना बिलते ही आला अधिकारी मौके पर पहुचे सर्चिंग ऑपरेशन चलाया गया पुलिस अधिकारियों के मुताबिक मजदूर को बाहर निकाल दिया गया अधिकारी में जिस्त नदर में नगरिया परिष्टे पेलिया में सुचना बिलिदूर को के एक एक अंगी का टॉप कवर पलेट्स हुआ है तो रन्प पुलेस और जो फायर की रिजिट्री में वो यहां पर पॉप्ची है अभी जो जूटी रिजिट्र सब लोकन किया है उ दॉप्ची के लिखियर भी लेखिया है थान्यजिट्री में अभी जूटए करवाए कि इसके अलाबा हम चीषिक थोपनि रह गया है तो फाहर यह अभी यहां पानी के टेंग में तर्टिंग में की वैसे यह आता हुआ है किसने लोग किसने लोग दब गेते इसमें तबेतों बोगी नहीं लोग हैं बागी लोग उसकी भाहर निकाल लिए गये हैं अब तक कि खास खबरों में इतना ही आप देखते रहिए प्राइम टीवी कि खास खबरों में तर्टिंग में तर्टिंग में तर्टिंग में लोग हैं